माता को इस्थान प्रदान गरेरा माता को समान समान गर्चन हरेक इस्त्रीलाई आयूमा अफुबंदा शाना हुन ठुला हुन जुन शुकय उमेर का हुन ये श्वंबंदवा मलाई ठ्यक याद आयन तर मैले कतई पड़ेको थी नितिशास्त्रहरम यहो श्वयम पत्नी पनी दिन भर माता समान उन्चेन कि नमने जो माताले जुन प्रेम माताले जो संताहान को शुख का लागी श्रम गर्चन तेई प्रेम पत्नी बाट पतिले प्राप्त गर्चन इस कारण पत्नी पनी माता समान उन्चेन यो वैदिक शब्यता वैदिक मान्यता हो अनि आजकाल वैदिक धर्म ग्रंथ अरलाई ने गाली गरेर ओमेन इंपावर्मेंट मैला हक अतिकार का कुरा गर्चन ती बाइदिक शास्त्र अरलाई जुन शास्त्र ले नारीलाई शदय माता को इस्थान मा राखे का चन आमा शमान पुज्या उन्चेन भनेर जुन शनातन शास्त्र अरले इस्त्रिलाई शदय नहीं माता को इस्थान देनो परच यहां समकी शम्वधन गर्दा पनी आफू भन्दा शाना ना निहर लाई पनी माता जी भनेर शम्मान गर्नर शम्वधन गर्न जुन शनातन शास्त्र अरले शिकाउंचन ती बाइदिक शनातन शास्त्र लाई गाली गरेर अधिकारबादी टुपलेंचन। अले मैला अधिकारबादी उनका लागी आमरो धर्म शंस्कार शंस्कृति ला गाली गरे पचाड़ी यगदा मैला अधिकारबादी भैयालियो। जब कि आमरा शनातन शास्त्र ले बाइदिक शास्त्र हरेक प्रिष्ठ मा अरेक श्लोक मा हरेक पदमा इस्त्री लाइक कथी शम्मान कथी शम्रच्छ गरेर राके कोई अईले जो अशमान्ता अईले जो अपहलना आम ले देख्चों त्यो वास्तम मा अमरा बाइदिक शनातन शास्क्रिती राश्षकार ले है न त्योत अईले को शमाज वेवस्था ले हो अईलेको समाज वेवस्ता जोसमा शवई विशयरू पुजीको अरीपरी घुम चन। पैशाको अर्थको अरीपरी शवई विशयरू अर्थको अरीपरी घुमने जो अईलेको हमरो व्यवस्ता चनी यो व्यवस्ता ले संसकार शंसकृत देख देना कoga पैशा मातर देखचे जो श्काइ पैशा चान पैशा शृतैंश ले अरूली थी चोमी चो गरृ यहा किआ संसकार संसा कुनि ऐ सरोकार RAW राक देना िधके शमाज व्यवस्ता मा, बैदेग वन व्यवस्ता मा सबाई को यथा इश्तानना शवय्त छिए कि अधर हिस्थान उंसार शवयस्ता उत कितीए सम misinformation आप्चं वकत वाग वत है तर्य अइले जो व्यु वस्था मां हमी ॉट्य का चो यो व्यु व अर्थां आ उट लाइच इंचना कि म безопас ऑज पाफ ही चैन जिव कर पयोघ्या आधार में अर्था का आधार में शबय इथो घुम्ने विभस्थार में इस तरी सतार में सबच्पार आत्मशन्मानन श ऱ्सकार师 करते दुर लब्हा. शंचार मा वास्तविक भात्रित्तो विश्व एकता येदी कायम गरनी हो वने केवल वैदिक वणवेवस्था मात्र यवडा उपाये हो अन्ने सवय उपाये हरू हमले निर्माण गरेका हमरा श्वार्था अनुकूल का उपाये हरू हून जुन शुकई वेवस्था आये पनी वास्तविक भात्रित्तो श्माण जश्यता शमाजमा वास्तविक एकता अप्राप्य स कीनवने श्रिष्टी को आधी काल देखे जसरी मोबायल की ने पचाडी मोबायल मा यवड़ा चलाउनका लागी यूजर्स गाइड बने राउँचा निर्देशिका तेस्ते गरी यो श्रिष्टी शंगई आयेको निर्देशिका वईदिक शास्त्र हरून बक्तवाग बत्रू जसरी त्यों मोबाइल लाइ त्यों मोबाइल संग्षग आये को निर्देशिका का आधार मा चलायू वहने शई शई डंगले चलच निर्देशिका प्रयोग गरी। यूजर्स गाइड प्रयोग गरी। उर चलाएंगे। अधवा टीबी को रिमोट ले रेफ्रीजेरेटर चलाओन खोजे जास्तो तो कोईले पनियों देन बग्त बाग्वतर शमाज में यो बीग्रह शमाज में यो अशमांता यो सब्सकार शंसक्रित बिर्शे का कारण बाएको यो अमरो शमाज को मात्र समस्याईन विश्व कई शमस्याओ की नवने विश्व रभ विश्व मारेको यो सब्वेता चलाऊन का लागी यो स्रेष्टी चलाऊन का लागी जो सनातन शास्त्र अरुदी यो तेसला हमले तिरशकार गरेका कारण यो अशमांता यो बर्ग विचक खाडल व्यक्ति व्यक्ति विच्को खाडल आमरो संसकार संस्कृति भुले का कारण भाहे को अन्य था आज धर्म संसकार संस्कृति लाई गाली गर्ने अरले पनी उतकरिष्ट राज्य को कल्पना गरदा उतक्रिष्ट राज्य को तियो शपना को राज्य को सम्मंधमा व्याख्या गरदा आज पनी पृत्यु को राज्य, राम को राज्य, राम राज्य वहने रहांचन वक्त भागवतरू किन वहन तियो बैदिक राज्य थियो वहीदिक शनातन शंसकार संक्रिति मा आधारित राजय थियो एशले पण वहीदिक शनातन शंसकार संसक्रिति कวती महां स्वत है शिद्ध हों छा रह या प्रहा मयनां शुरपते यह शुरपति, यह देवेंद्र मुंच मुंच महाभाग स्वतिम पर परीग्रहम। यह प्रकार पर नारीको तिरस्कार नगर इनलाई तुरूंत छोड़ दियो। यह शुबंदा इन्द्र कि वह शुरूंत आश्याश्याज जठरे विर्यम अविशायम शुरदुश आश्याताम यावत प्रशबं मौक्षयार्था पदविंगता। इंद्रको फेरी दुरवद्धी यो कयादुको प्येटमा देव द्रोही हिरन्यक शेपुको अत्येंत प्रभाव शाली अमग विर्य छा बड़ दैई छा प्रशब पर्यांत इस्त्रिलाईम एथोची सम्मान देरै राख्षु जब प्रशब हुँँच बालक भय पचाडी त पड़े देंचु नारत जीवननुच अयम निश्किल विश शाच्छन महा भागवतो महान नारत जीवननुच इनको गर्वमा भगवान का साक्षाद परम प्रेमी भक्त एबं शेवक अत्यंत बल्ल शाली एबं निश्पाप महात्मा छन तिमीमा यो गर्वलाई मारन शकने चमता नहीं छाईना दिवर्षे नारत को योकुरा शुनेर तत छन अधितिलाई शम्मान गर्दै तिन पटक परिक्रमा अगरेर छड़ी दिये दैतिया आशुरिक भावर दैवी भाव विचको फरक यो वक्त भागवत तरू कंशले आकाश बानी शुने पचाडे तुरूंत मारन तयार भयो तिया अरेक उपायले सम्झावनी कोशिष करे को साइको कुरेई शुने तर या इंद्र एक पटक नारत ले तिमले मारन शकताई नू किन वने भागवान को अन्ने प्रियमी भक्त को बास्यो गर्भामा एती भने पचाडे तुरूंत कयादूलाई तीन पटक परिक्रमा गर प्रणाम गरेर किवल एती सुनेर कि भागवान नारायन का अन्ने प्रियमी भक्त चानरे तियो उधर मा तियो गर्भामा एती सुनेर मात्र किवल खई हो कि आई न अब जनमे अचाईनन पेड़ वेत्र कि हो कशो हो कि था इंद्र एलते शरीश्व चेन इंद्र ले नारत ल प्रम प्रवाव शाली भक्त को वचन कैले मिथ्या हुदाई न एती विचार गरेरा गर्वा मा भगवान विश्ण का भक्त चन भन्नी शुन्ना साथ कयादू लाई परिक्रमा गरेरा प्रणाम गरेरा छोडेरा गाई गर्वा मा भगवाद भक्त चन एती शुनेकाई भरमा तिने कयादू जसलाई मारन ठेक्क पारेकी कयादू बंदी बनावन ठेक्क पारेकी कयादू रा मारन ठेक्क पारेको गर्वा दुईट्राई को परिक्रमा गरेरा तत पस्चाद आपनो लोकमा गए एता दियवर्षी नारच जिले कयादू लाई आपनो आश्रम्मा लानु भयो र समझाई बुजाई गरेर जबसम्मा तिम्रा पती तपस्या गरेर फरकादाईनन तपसम्मा तिमी यही रहनू जो आज्ञा एती भनेर निरबायता पुरवख देवर्शी नारच को आश्रम्मा रहना लागनु भयो कयादू र जबसम्मा हिरन्यक शिपु तपस्या गरेर फरकेनन तपसम्मा घरवमे रहि र कयादू नारच को आश्रम्मा रहनू भयो मंगल कामना एवा में इच्छी समय आये पचाड़ी शंतान उत्पन्नगर्नी कामना ले बड़ो प्रेम तथा भक्तिका साथ नारजी को शेवार शुस्त्रुषामा कयादू लागी राखिन। भाग्त भाग्वातरू कताई कताई प्रश्ना आउनिगर्चा शुकदेवजी सोर शोर वर्ष बशनुवायोरे गर्वा में कशरी शंबा भन्चा वन्यार नुस्त्रुषामा जानुवंदा अगाडी कयादू को गर्वा मा प्रलादलाई रोपन गरेरा हिरन्ने कशेबु हमा कुम्हार तक शिंएणा को कुम्हा रोपन एक वर्स मा डुए न रोफूतैयों हजां करिया रहलतां औरज स् sharply black शर्णा अचिक कि फ awakवान्यश ने कशेबु तेह पक्रीं सेब नवी अर्ष युजिक उन्ज सेधा ने कश्यपुली में घराजिक हूलई नार्द ले तिम्या प्रशब पति अगाडी नहुदा खेरी सब्सक्राइब नहोंस दिम्यार उने छाई न जवशंम्ह तिम्रा पति तपश्या भाट फरकेर हांवं आन तपशंम्ह तिम्रा प्रशब हो धए न तपशंम्ह तिम्रा गर्बा-गर्बाॉमे रहां छ़े . ते प्रलाद ला को शरी अधभाई। प्रलाद वस्तम में गर्ब बाईर निसकेदा को आयू शानो गर्ब में तेत्रों वर्शेतं में वस्नवाखो उजन बाफ़ा व को बिकास्त गर्व भित्रई रह दा खेरी बने मानसिक भिकास्त ते इसावले होदया गया हुँँँपर। प्रलाद गर्व में होनुचर कयादू। थिो प्र्लाद को मंगल को मंगल हो शेस्तो कामन अले नारद को शेवामा लागनुबाई吧। देवर्शी नारद बड़ो दयालू एबं शर्व शमर्थ त्यों गर्व अवस्तामा कया दुलाई भागवत धर्मको रष्च एबं विशुद्ध ज्यान दुवाई को उबदेश गर्णवायो उबदेश गर्दा आखेरी नारद को क्रिपा द्रिष्टी म प्रलाद माथी भह ऺ्रदेन यदे तिमेरलाई मेरो योकुरामा श्रद्धाचस वने तिमेरले पने त्यो ज्यान प्राप्त तकर न शक्षव त Kelvin profit आले इस्तृवाम बाल को बिद्धी बनी शुद्ध हुन सक्षव जसरी इस्श्र मुर्ती काल को प्रैरणा आले अ zawD लाक्षन और खड़ा रहां चान भुर्किन चान बढ़ चन पाक्षन छेण उंचन रा नस्ट उंचन तेसे गरी जन्म और अस्तित्तो को अनुभती व्रिद्धी परिणाम छिय एबं बिनाश इच्छ भाब विकार शरीर मा देखिन चन शरीर छ प्रकारली विकार हुद कि शरमुर्थी भगवान चरी काल को प्रेरना आले जन्म उंच जन्म पसाद हमले हमरो अस्तित्तो को बोध उनलाक्ष ज्यान होनलाक्ष अनि शरीर मा ब्रिद्धी उंच परिम परिणाम तत्पसा चिया हुँँच शरीर विस्तार चिया हुँद जांच रां तमा अबिनाशी शुद्ध एबम एक चैत्र ग्या आस्र आ निर्विकार शोयम्प्रकाष अब का आरभ्यापक असंगत था आवरन रहिच्छ यो आत्मा का गुणरु लग्षणडरूं बारप्रकार का लग्षणडरू छन्डा आत्मा को नित्य अबिनाशी अनि शुद्ध एक चेत्रग्या, आस्त्रय, निर्विकार, श्वयम्प्रकाश, शबईको कारण व्यापक असंगर आवरन रहित्त इबार आत्मा का लक्षणरु हुन इद्वारा आत्मा तत्तो जाने को बुझेकोर शाच्यात कारगरे को ब्यक्तिले शरीर आदी मा अग्यान को कारण जो म एब मिरो एस्तो जो प्रवाब चा तेसलाई तुरूंत छोड़े दें छन जस्प्रकार शुन को खानी मा पत्थर मा ढूंगा मा मिलेको शुन लाई निकालनी बिदी जाने को ब्यक्तिले जाने को शोणकार ले अनेक बिदी द्वारा ते सुन लाई प्राप्त गर्चते साई गरिया अध्यात्म तत्तो जाने को ब्यक्तिले आत्म प्राप्तिका अनेक उपाय द्वारा शरीरूप खेत्रमा रहे को जो आत्मा चा तेसको साच्छात कार गर्ना सक्षन आचार्य हरले मुल प्रकृती महत ततो अंकार एवं पंच तन मात्रा यी आठ ततो लाई प्रकृती बताये का चन तीनका तीन गुण रोनी गर्चन सत्तो रज एवं तम तीनका स्वर विकार हरो चन दस इंद्रिय मन एवं पंच माहभूत यी शबय मा एक पुरुष तत्तो अनुगत्च यो शबय को समुदाय यो शबय को शंग ठन्ने दिहा हो यो दोई प्रकार को चा इस्तावर एवं जंगम इनमा अंता इसकरन इंद्रिय ततावन आत्म पस्तो अरू यो आत्मा हिन येस प कुम शंटन जर्द करदाये आत्मा खजनुपर च आत्मा तत्तो बुजनुपर च यह शांख्ये शंबंद मा चल Chuck将 WordPress शनधून के प्रिलादली परित अश्रक ओुर्णुपर ने कशारी आत्मा कशारी परमात्मा मा चिनने कशारी आत्मा को शरूब भुथ अवस्थ्था का वारेमा ज्यान प्राफ्थगरने कसरी भगवान सिर्य प्रमात्मा प्रमिश्वर को संवन्दपमा जाने , कसरी कृष्ण चंद्रको शरनमा जाने , Ś्री नारायन को चरनमा जाने ये शमन्दमा चर्चा गर्द हुनुँँच आत्मा शवई मा अनुगत्तर शवई भंदा प्रिथक इसकार और शुद्ध बुद्धिले विस्तार संचार को उत्पति इस्तिति एवं प्रलाई आदिमा विचार गरेर जाग्र शोपन एवं शुषपति तीनाई बुद्धिकाजो बुजेरा ये बुद्धियरु जसको द्वारा अनुबा बंच त्यों सवई भंदा अति सबको शाची भागवान श्री परमात्मा हुनुँच भंदे शम्मंदमा ज्ञान प्राप्त गर्नुपर्चा एस शमंदम ये शरीर को विकार आदीले आत्मालाय कुण़े प्रभाब पार दें। ये श्वपन शमांच ये श्प्रकार चिंतन गरेर भागवान श्री हरी को शरनमा पर्णुपर्चा भागवान श्री हरी प्राप्त गर्नी उपाये पहले आत्मा तत्त को चिंतन तत पस्चात आत्मा को शुरुब भुत अवस्था र भगवान श्रीहरी को शंबन्दमा चिंतन गर्णु परचा, किर्तन गर्णु परचा, एस गान गर्णु परचा एस प्रकार अशुर वाल करलाई भगवान शम्मन्दमा भग्वा तत्तो शम्मन्दमा प्रलाद ले उपदेश गर दयोनुँछ अशुर वाल करलाई प्रलाद माराज उपदेश दिन्दयोनुँछ शवय वंदा पईले ये तीन गुण बाट हुने कर्मको बीजलाई नष्ट गरेर बुद्धे बृत्ती प्रभा निबृत्त गराउनुपर्छ तत पस्तात जो यो वद्धे बृत्ती अरको प्रभा निबृत्त हुने अवस्थाच यो अवस्थालाई नहीं वास्तमा योग भनेंच आजकालत भक्त वागवत्तरू योग योगामा परिणत भयो अनि शब्द शम्रचना शंग्षग योग को अर्थपनी परिवर्तन भयो योग वाट योगावनयो अनि वास्तविकी योग बिजा निर हरणम योग प्रवाहो परमोधिया परमात्मा शंग आत्मा को शंबंध जोड़ने जो विदी छ तेलाई योग बनेंधियो जुषको वास्तविक अर्थ जोडने हुँँच योग जीवा आत्मालाई परमात्मा शंबंध पुनरी स्थापित करनो योग हो जसे अवा कालक्रमन शार योग योगामा परिणत भयो येसको अर्थबनी परिणत भयो अवा ब्यान ब्यान गर ओफरीनो पाफरीनो टुनिखिलमा आस्नो रदवडनो योग भऴ़ग योग को वास्तविक अवस्था भनेको जब गुड अन्शार होने कर्म हरको बीज नस्टा होंच र बुद्धि बृत्ति को जो प्रवाहा चा त्यो जा गर रोकिन चा जन प्रवाहा जब निबृत्त होंच किवल रिदैमा भागवान का श्रिचरन मात्र चन त्यो अवस्थालाई जब पूर रुपमा आत्मा शाच्यात क्रित भैर परमात्मा शंग को हमरो शम्मन्द हमरो शुरुप भुद्त अवस्था शुरुप इस्तिती ज्यान होंच त्यो अवस्था योग को पूर्णता हो तरव अब योग को पूर्णता कती घर्षम्मा टाउगों उदो राकेर उब खुट्टा पारेर बश्न सकेंच त्यों कती-कती मिनेट बशेशी आनि पूर्णता होंच काल क्रमन्शार कली को प्रभाव शब्दर उदेश्चे दुवई परिवर्तन भाई कि इस प्रकार योग को वास्तवी कर्थ प्रभाव परमोधिया परम्मा परम पुरुष्वागवान श्रकृष्ण चंद्रमा शभाविक वृत्ति उनो बुद्धि उनो त्यों योग हो परमात्मा प्राप्ति हुनो त्यों योग हो त्यों चुटे को शंबंध हामी बाईर थे संबन्धा माँ हमिले घ्रारलेको, हम मने जुनशन शंबन्ध को धागु चुडाली बुकौन whirl तो घ्र iniciी हो तुब प्रेम में शेवा और घुब भक्ति को धालाए फेरी जोडनू योग हो तो अ तुब क्रिष्ण प्रेम प्राप्त कर नो योग पोन colors शर्वच्चता हो ये शम्मदमा ये त्रिकुणात्पक कर्मको जरोलाई उखाले रा फ्याक नकालागी बुद्धी बृत्तिको प्रवाब बंद गरे रा उदेश्ये प्राप्तगर्नी जो मार्गश स्यों मार्गहरू छन तर जुन उपाय वाट शर्वशक्तिमान भगवान प्रती शोभाविप निश्काम प्रियम होंच त्यो उपाय शर्वश्रेष्ट हो भग्त वहागवातरो योवन अवस्था का व्यक्तियर लाई शोहाव के इस्तरी प्रती कुने यूवन थी प्रती आकरशन भयो प्राप्तगर्न तु छल्चाम गरेरा प्राप्त गर्नानी मिलच, किड्नेब गरेरा अपरण गरेर लियारा प्राप्त गर्नानी मिलच तरह तियो रश प्राप्त करणू छ बने पुर्वक्य ल्याईयो बने त्यो रश प्राप्त हुन्छ रश हुँच पने हुँच पुर्वक कुसल अपनो बनाउन जती शहाच च त्याति अनेक तिगडम अपना आरा छल चाम करेरा शहुच छै भेद खुल्यों बने कोईले न जोडेने गरी शम्मंदा शकीन छे इसे गरी भगवत प्राप्तिको मार्ग मा पनी मार्ग अनेक्ष नस्टांग योग बाट पनी परमात्मालाई प्राप्त गर्न शकीन छे तर त्यों गर्नी सामर्थे छमतार शमय का आँछ ध्यान द्वारा अनि ज्यान द्वारा पनी प्राप्त वन्षक्ष तरह जुन सहस्ता शवाविक प्रेमाः भक्ती मासर प्रियम पुर्वकभग हर गवान को श्य सेवा लुमा जो सहस्तास कथी सह थ्भग है वेने कार्य गर्दागц ध्यान का लागी तवस्या का लागी सबाइद थोक gray- MSätos ज्यान का लागी तुट ज्यान तपश्या वंदा कथेंच तर प्रिमाभग्ति बड़ो शहत चाहर में आफ लेकान पकाउना इचा आफ लेकान पकाउना चोड़ंब भगवान का लागी पकाउना लागम प्रशाद को रुप मा त्यों खानीता हम लेए ब्यान उठेर दिन्भरी को चिंतनत गरनाई जा ब्यान सबेर उठेर दिन्भरी का लागी चिंतन गरों तर हरेक कर्म हरू दिन्भर गरनी कर्म फल्जे भगवान लाई पवे गार्ण गरिः खिंतन गरो कि एक आपने कर दो भागवान को कुनाए कुनाए जहार ले क पागवान 언शा बार hatred ले मंगयी आपा कुछी anges दिन उन्हें करuju टयाओ बद दिन भार मा भागवान श्रियारी लाईता Bran तो नवनो धाउनो अने के लाक गवने लो काक शेट को चर्चा गरनाई शा भाग वान श्रीयरी को नाम झप पलका भगवान श्रीयरी को यह शोगान के रतनकर गवान कशई अगवान काक्राइब यह नफ पहन खुणता है वह शंदाओ अर्था तक पुणित न्युछ का हमले हमरा परमगुर्देव श्रील प्रभुपाद ले अभियान को नामई कृष्ण भावना अम्रित वने रदेन वायो जो अभियान मा लागे रहा किये वल आमरो भावना लाई परिवर्तन गरे पुक्स प्रभुपाश्रीले बारम बार वननों त्यों एक्षन दसेम कॉंशेस्नेस डिफरेंट वने रहा एक्षन जे गरी राखे का छों कर्म जे गरी राखे का छों त्याही नहीं गरनी हो तर परिवर्तन चेतना मा भावना मा परिवर्तन लियाऊनी हो कि वह पना का लॉड़ ब मंगलन काुछा झाँाको कि वह पष्भागी बाल सोरी हम पिव्भारोग नग वह थाल करेंजशन Бог उस दयुंग कि वह उहती हो आया हुँ